हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज शाम की तीन इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। HPU की तरफ से अपडेट्स हैं और SPU Mandi JOIT exam के रिगार्डिंग यहाँ पे एक अपडेट है, तो वो भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं क्योंकि वहाँ पे एक नोटिफिकेशन आया है। तो चलिए फटाफट से मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। पीडीएफ आपको मिल जाएगा मेरे Telegram चैनल के ऊपर वीडियो पोस्ट होने के थोड़ी देर बाद में, और Telegram चैनल का नाम है Bharat updates. चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन। दोस्तों पहला नोटिफिकेशन जो है ये पीएचडी एडमिशन नोटिस के रिगार्डिंग है और ये यहाँ पर council a meeting of the department council was held of the chairperson आज हुई है ये। और ये यहाँ पर मेरिट के हिसाब से ये इनका सिलेक्शन यहाँ पे हुआ है। ओके, तो ये आप यहाँ पे देख लीजिएगा। नेक्स्ट नोटिफिकेशन की बात करते हैं। ये रहा दोस्तों नेक्स्ट नोटिफिकेशन, ये है काउंसलिंग शेड्यूल फॉर एमबीए। तो एमबीए का काउंसलिंग शेड्यूल का यहाँ पे शेड्यूल जारी हुआ है, आई शेड्यूल का, ठीक है। और ये सभी आपके प्रिंट आउट लगेंगे। Online admission form, original marks card, consolidated marksheet card, tenth plus two graduation, आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट एंड अदर जो रिक्वायर्ड सर्टिफिकेट्स होते हैं, डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो सभी लग, सभी लगेंगे। One set of photocopies and one passport size photograph of the same at the time of personal counselling, ठीक है। तो ये सब कुछ आपका यहाँ पे लगेगा। फीस भी यहाँ पे बताई गई है, ओके। और ये है आपकी काउंसलिंग इकतीस अक्टूबर को दस साढ़े दस बजे, ओके। सभी कैंडिडेट्स के लिए ground floor I schedule building HP university, ये इसका वेन्यू है सभी कैटेगरी के लिए, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट नोटिफिकेशन। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन यहाँ पे आया हुआ है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की तरफ से objection tracker for the CBT connected आपका जो एग्ज़ाम हुआ था कंप्यूटर बेस्ड बीस अक्टूबर को, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर अपडेट है एक। जो कैंडिडेट्स यहाँ पर सीबीटी में अपीयर हुए थे बीस अक्टूबर को, that objection tracker will be made available. कल से आपको ऑब्जेक्शन ट्रैकर जो है अवेलेबल हो जाएगा उनतीस अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर तक, यानी कि उनतीस, तीस और इकतीस अक्टूबर तक। तो क्या क्या यहाँ पे गाइडलाइंस इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पे बताई गई हैं। तो इसके लिए आप ऑब्जेक्शन कैसे कर सकते हो। The link for the objection tracker portal will be made available on the university website. तो यहाँ पे जो इनकी वेबसाइट है ना रिक्रूटमेंट वाली, या जो इनकी वेबसाइट है hpu मंडी की, वहाँ पे आपको जो है ये ऐसा लिंक मिलेगा ऑब्जेक्शन ट्रैकर, यहाँ पे ऐसे लिखा होगा objection tracker for JOIT exam held on बीस दस दो हज़ार बाईस, ठीक है। उसके बाद roll number and date, date of birth of the candidate will be required. तो ये रोल नंबर आपका और डेट ऑफ बर्थ आपकी चाहिए है पोर्टल में एंटर करने के लिए। The login will be validated by OTP. उसके बाद आपको जो है एक ओटीपी आएगा जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा। The candidate can check the response marked by them in the test and based on the same objection आप अपने जो है यहाँ पे मार्क्स रिस्पॉन्सेज देख सकते हो क्या क्या रिस्पॉन्स आपने किए हुए हैं, और उस बेस के ऊपर अगर कोई ऑब्जेक्शन आपका तो वो वहाँ पे आप सबमिट कर सकते हो। ऑब्जेक्शन के लिए आपके दोस्तों पचास रुपये लगेंगे हर एक क्वेश्चन के। अगर एक आपके, आपको लगता है कि क्वेश्चन इसका आंसर कुछ और होना चाहिए था और आंसर के में गलत आंसर है तो वहाँ पे आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो। पचास रुपये एक क्वेश्चन के लगेंगे। अगर पाँच हो गए तो देख लो एक सौ पच्चीस रुपये आपके लगेंगे, ठीक। तो उस हिसाब से ये होगा। और कोई भी अदर मोड यहाँ पे नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन ही आपको इसके लिए किया जाएगा। और उनतीस, तीस और इकतीस, और यहाँ पर जो है ऑब्जेक्शन जो होगा आपका वो रिव्यू किया जाएगा, जो सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स होंगे, उसके बाद उसको रेक्टिफाई, रेक्टिफाइड जो है किया जाएगा, ठीक है। तो उसको देख लीजिएगा दोस्तों, ये इस तरह से आपको कल इसका लिंक मिल जाएगा उनतीस से लेकर इकतीस अक्टूबर तक, ठीक है। वहाँ पे स्पेशल लिखा हुआ है उन्होंने जो objection tracker for J Y T exam held on twentieth of October two thousand twenty two, ठीक है। तो ये पूछ रहे थे यहाँ पे कमेंट में आया था कि इसके बारे में बताओ, तो ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। आप अपने जो आपका रोल नंबर है और आपका डेट ऑफ बर्थ है उसी के उसी से आप जो है वहाँ पे पोर्टल में एंटर कर पाओगे, ठीक। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.